Corona के खिलाफ जारी जंग के दौरान वैक्सीनेशन के तीसरे चरण में पहले दिन जिले में 60 वर्ष से अधिक उम्र वाले 702 लोगों को वैक्सीन लगाई गई, जबकि 45 से उनसठ वर्ष के सैंतीस लोग ही टीका लगाने पहुंचे। पहले दिन केवल मनपा के केंद्रों पर ही वैक्सीन दी गई। वहीं प्राइवेट अस्पतालों ने अब तक टीकाकरण के लिए रुचि नहीं दिखाई है। शहर के 11 केंद्रों पर वैक्सीनेशन किया गया। सभी केंद्र सरकारी ही थे। किसी भी निजी अस्पताल में वैक्सीनेशन नहीं किया गया। बताया गया कि निजी अस्पताल ने वैक्सीन के लिए मनपा में आवेदन ही नहीं किया है। इन केंद्रों में कुल एक हजार चौपन लोगों को टीका लगाया गया। इनमें 45 वर्ष से अधिक वाले 32 और 60 वर्ष से अधिक वाले 575 लोगों का समावेश रहा। वहीं ग्रामीण में 12 केंद्रों पर टीकाकरण किया गया। इन केंद्रों पर 1200 में से छह सौ सत्तावन लोगों को टीका लगाया गया। इनमें 45 वर्ष के अधिक के 15 और 60 वर्ष से अधिक के 127 लोगों को टीका लगाया गया। इसी तरह सिटी में 336 स्वास्थ्य कर्मी और 125 फ्रंटलाइन वर्कर्स ने पहला डोज लिया, जबकि 144 स्वास्थ्य कर्मियों को दूसरा डोज दिया गया। शहर में कुल इक्यासी दशमलव चौवालीस प्रतिशत टीकाकरण किया गया। वहीं ग्रामीण में बयासी स्वास्थ्य कर्मी और एक सौ छिहत्तर फ्रंटलाइन वर्कर्स ने पहला डोज लिया। दो सौ सत्तावन स्वास्थ्य कर्मियों ने दूसरा डोज लिया। इस तरह कुल चौपन दशमलव पचहत्तर प्रतिशत टीकाकरण किया गया। वैक्सीन लेने के लिए लोग समय पर केंद्रों पर पहुंचे, लेकिन कोविन ऐप पर रजिस्ट्रेशन करने में मेडिकल स्टाफ को भी काफी मशक्कत करनी पड़ी। ऐप का सर्वर बार-बार डाउन होने के कारण रजिस्ट्रेशन में काफी समय लगा। इसके साथ ही 45 साल के ऊपर के कई लोगों को यह जानकारी नहीं थी कि वैक्सीन लेने के लिए कौन से दस्तावेज ले जाना है। इस वजह से कई लोगों को वापस लौटना पड़ा। कैमरा पर्सन राजकुमार मोड़ के साथ अभिषेक पानसी, BC news nagpur.